नमस्कार, Botany Competition Point में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। आज दिनांक 30 जनवरी 2022 को अखबारों में बताया गया है Centre for Monitoring Indian Economy CMIE की रिपोर्ट के बारे में, जिसमें कहा गया है कि देश में तीन दशमलव जीरो तीन करोड़ युवा बेरोजगार हैं तथा इनमें से एक दशमलव दो चार करोड़ युवा ऐसे भी हैं जो रोजगार तो चाहते हैं लेकिन थक कर काम नहीं खोज रहे, अर्थात युवाओं में हताशा बढ़ रही है। देश में हर साल शिक्षा तीन दशमलव दो प्रतिशत शिक्षा का बजट बढ़ाया गया। देश में हर साल तीन दशमलव दो प्रतिशत बढ़ा है शिक्षा का बजट। एक फरवरी को केंद्रीय बजट पेश होगा। कोरोना में काफ़ी पिछड़ चुकी है शिक्षा, इसलिए शिक्षाविदों को इस बजट से काफ़ी उम्मीदें हैं, क्योंकि पिछले पाँच साल में शिक्षा का केंद्रीय बजट सिर्फ तीन दशमलव दो प्रतिशत सालाना की दर से बढ़ा है। बीस लाख करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता की घोषणा की है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने। दो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने 2021 में गरीबों और उभरते देशों को आर्थिक संकट से उबरने के लिए 20 लाख करोड़ रुपए से अधिक की सहायता दी है। तेल की खपत सबसे अधिक अमेरिका में होती है। वहाँ 2021 में हर दिन एक करोड़ छियानवे लाख बैरल कच्चे तेल की खपत हुई है। विश्व के नंबर एक खिलाड़ी एशले बार्टी ने ऑस्ट्रेलियाई ओपन खिताब जीत लिया है। उन्होंने डेनियल कोलिंस को छः तीन सात छः से हराया। चौवालीस साल की एशले बार्टी पहली महिला ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी हैं। उन्नीस सौ अठहत्तर में क्रिस ओनील ने यह खिताब जीता था। आज के लिए बस इतना ही। Botany Competition Point देखते रहिए। धन्यवाद।